हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरी तरफ से ही राम राम सा। आज हम आप लोगों के साथ गणगौर स्पेशल चाशनी वाले गुने की रेसिपी शेयर करने वाले हैं। ये एक पारंपरिक रेसिपी है जो गणगौर पे प्रसाद के रूप में बनाई जाती है। आप इन्हें काफ़ी लंबे टाइम तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और आप इसे किसी भी ओकेजन पे भी बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम एक बड़े बर्तन के अंदर डेढ़ कटोरी के लगभग मैदा ऐड करेंगे। आप मैदे की जगह आटे का यूज़ कर सकते हैं। अब इसके अंदर हमने चुटकी भर नमक ऐड किया है। मीठे में थोड़ा सा नमक डालने से उसका टेस्ट बढ़ जाता है, पर अगर प्रसाद के लिए बना रहे हैं तो नमक को स्किप कर दें। अब इसके अंदर हमने आधा चम्मच के लगभग इलायची पाउडर डाला है। आप इलायची पाउडर की जगह अजवाइन या फिर सौंफ भी डाल सकते हैं, या फिर इनमें से जो स्किप करना चाहते हैं वो स्किप भी कर सकते हैं। एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसके अंदर हम मोयन डालेंगे। मोयन के लिए हमने यहाँ घी का यूज़ किया है। हमने इसके अंदर टोटल 10 चम्मच घी ऐड किया है। घी आप ज़्यादा ना डालें, जितना आपको मेजरिंग बताया गया है उतना ही डालें। अगर आप ज़्यादा घी डालेंगे तो ये फ्राई करते टाइम बिखर जाएंगे, इसलिए इन बातों का ज़रूर ध्यान रखें। और हमने घी को गर्म करके नहीं डाला है, नॉर्मल घी ही डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप घी की जगह तेल का यूज़ भी कर सकते हैं, पर प्रसाद के लिए जो भी चीज़ बनाई जाती है वो लगभग घी के अंदर ही बनाई जाती है। ये आपकी चॉइस है कि आप इसे घी में बनाना चाहते हैं या फिर आप इसे तेल में बनाना चाहते हैं। हमने इसके अंदर आठ चम्मच घी पहले डाला था, अब दो चम्मच इसके अंदर और ऐड कर रहे हैं क्योंकि हमें इसके अंदर मोइन थोड़ा कम लगा। मोइन डालने के बाद में इसके अंदर हम कैसे चेक करें कि इसके अंदर मोइन परफेक्ट है कि नहीं। इस तरह आटे का एक लड्डू बांधेंगे। अगर लड्डू एकदम से अच्छे से बंधा हुआ है तो इसका मतलब मोइन इसके अंदर परफेक्ट है। अब इसके अंदर पानी डालकर इसका हम सख्त आटा गूंथ कर तैयार कर लेंगे। पानी भी हमने यहाँ नॉर्मल ही लिया है, गर्म करके नहीं लिया है। पानी थोड़ा थोड़ा करके डालें, एक साथ ना डालें, वरना आपका आटा एकदम से सख्त नहीं गूंथा जाएगा, इसलिए इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को याद करके ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास के बेल बटन को आल पर प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। देखो, हमने इसका आटा अच्छे से गूंथ कर तैयार कर लिया है। अब इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट बाद में एक बार फिर से हम आटे को अच्छे से गूंथ कर तैयार कर लेंगे। आटा एक बार गूंथने के बाद में हम इसकी दो बड़े साइज़ की लोई बना लेंगे और इसको हम बेल लेंगे। अगर आप ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं तो सभी चीज़ों का मेजरिंग डबल कर लें। इसकी एकदम से पतली रोटी नहीं बेलनी है, थोड़ी मोटी रखनी है। गणगौर पे जो प्रसाद बनाया जाता है उसको राजस्थान में हर स्टेट में अलग-अलग नाम से जाना जाता है और सब जगह इसे अलग-अलग डिज़ाइन में बनाते हैं। सबका मेथड थोड़ा अलग-अलग होता है। आप ये वीडियो किस जगह से देख रहे हैं, आपके यहाँ गणगौर पे प्रसाद को किस नाम से जाना जाता है और किस तरह से उसे बनाते हैं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा।
देखो हमने इसे एकदम से बेल कर तैयार कर लिया है। अब इसकी हम पतली पतली पट्टियाँ कट कर लेंगे। आप इन पट्टियों की चौड़ाई एक से डेढ़ इंच जितनी कर सकते हैं, इससे ज़्यादा इसे चौड़ाई में कट ना करें। अगर आपका कोई भी सवाल है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। अगली रेसिपी आप कौन सी चाहते हैं कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। कट करने के बाद में इसे हम बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए हम उंगली पे इस तरह से इसे सेट करेंगे और आगे के हिस्से को हम थोड़ा सा पतला कर लेंगे और इस पर हल्का सा पानी लगा देंगे ताकि ये थोड़ा सा अच्छे से चिपक जाए, बाद में फ्राई करते टाइम खुले नहीं। वैसे आप इसे बिना पानी लगाए भी बना सकते हैं। और दूसरे हिस्से को इस तरह से खींचते हुए इसे तोड़ लेंगे और इस पर इस तरह से चिपका देंगे। इस तरह से हमें सभी को बनाकर तैयार कर लेना है। हम आपको एक और बनाकर दिखा देते हैं। आगे के हिस्से को थोड़ा सा अगर हम चपटा कर लेंगे तो वहाँ से जब गुने हम फोल्ड करते हैं तो वहाँ थोड़ा मोटे साइज़ में नहीं बनेगा, इसलिए हो सके तो थोड़ा सा चपटा करके हल्का सा पानी लगाकर उसे चिपका दें। ये आसानी से चिपक जाते हैं। इस तरह से हम उंगली पे बनाकर तैयार कर लेंगे और इसे एक बर्तन के अंदर निकाल देंगे। ये बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे, बस निकालते टाइम थोड़ी सी सावधानी ज़रूर रखें। और इस तरह से एक बड़े बर्तन के अंदर इसे इस तरह से रख देंगे। हमने देखो सभी को बनाकर तैयार कर लिया है। गुनों को बनाने के बाद में आप इसे कम से कम 30 मिनट के लिए पंखे के नीचे या फिर हवा के अंदर ज़रूर रखें, जिससे हल्के से ड्राई हो जाएंगे और इसके जो जॉइंट है वो अच्छे से चिपक जाएंगे, जिससे फ्राई करते टाइम इनके जॉइंट खुलेंगे नहीं। अब इन्हें हम फ्राई करेंगे। आप इन्हें फ्राई करने के लिए घी या फिर तेल का यूज़ कर सकते हैं। प्रसाद के लिए बना रहे हैं तो काफ़ी जगह इसे घी में ही फ्राई करते हैं। हल्का सा गर्म होने के बाद में हम इन्हें फ्राई करेंगे। जिस तरह हम मैदे के पेठे बनाते हैं सेम उसी तरीके से इनको बनाना है। इनकी डिज़ाइन हल्की सी बस चेंज होती है, पर इनको बनाने का तरीका सेम वैसा ही होता है। इन सभी गुनों को हम हल्के हाथ से इस तरह से डाल देंगे और गैस को लो टू मीडियम ही रखना है। लो आंच पे इनको हम फ्राई करेंगे ताकि अंदर से भी अच्छे से फ्राई हो पाए। डालने के तुरंत बाद इसे हम नहीं चलाएंगे, थोड़ा सा रुकने के बाद में हम इसे हल्के हाथ से एक दो बार बीच बीच में चला देंगे ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से सिक पाए। इनको पूरी तरह से गोल्डन नहीं करना है, ये मैदे से बने हुए हैं तो बहुत ही जल्दी ये सिक कर तैयार हो जाते हैं और हमने इसके अंदर मोयन डाला है तो इससे ये और जल्दी अच्छे से सिक जाएंगे। जैसे ये सिकेंगे ऑयल के अंदर जो बबल्स है वो कम हो जाएंगे। देखो इस तरह से अब इनको हम निकाल लेंगे। और देखो इनके जॉइंट बिल्कुल भी नहीं खुले हैं क्योंकि हमने इन गुनों को बनाने के बाद में थोड़ी देर के लिए उनको अच्छे से ड्राई होने के लिए रखा था, जिससे इसके जॉइंट अच्छे से चिपक चुके हैं। इसी तरीके से हम बाकी के सभी गुने बनाकर तैयार कर लेंगे। देखो हमने सभी गुने बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब इनकी चाशनी बनाएंगे। इसके लिए कढ़ाई के अंदर हम एक कटोरी चीनी ऐड करेंगे। आप इसके अंदर थ्री फोर्थ कप जितनी चीनी भी ले सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो चीनी की मात्रा थोड़ी बढ़ा सकते हैं। अब इसके अंदर हमने वन फोर्थ कप जितना पानी ऐड किया है और अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसकी हम दो तार की चाशनी बनाएंगे।
बीच बीच में चाशनी का ज़रूर चेक कर लें। वैसे घबराने की कोई बात नहीं है, अगर आपकी चाशनी हार्ड बन गई है तो उसके अंदर थोड़ा सा पानी डालकर उसे आप नॉर्मल कर सकते हैं। हमने हमारे चैनल पे और भी डिफरेंट डिफरेंट तरीके के गुने की रेसिपी शेयर की है। अगर आप वो देखना चाहते हैं तो ऊपर के आई बटन पे क्लिक करें या फिर आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। चाशनी हमारी अच्छे से बनकर तैयार हो चुकी है। अब इसे हम चेक कर लेंगे। कटोरी में थोड़ी सी चाशनी डालेंगे और हल्का सा ठंडा होने के बाद में अंगुली से इस तरह से इसे चेक कर लेंगे। देखो इसके दो तार एकदम से अच्छे से बन रहे हैं। इसका मतलब हमारी चाशनी बन चुकी है। गुने इसके अंदर डाल देंगे। गैस को हमने अभी बंद नहीं किया है। एक बार इसे चला देंगे और थोड़ा सा चलाने के बाद में हम गैस को बंद कर देंगे ताकि इस पर अच्छे से कोटिंग हो पाए। अगर आप हमारे चैनल की और भी राजस्थानी रेसिपी देखना चाहते हैं तो ऊपर के आई बटन पर क्लिक करें या फिर आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। देखो ये हल्की हल्की ठंडी होनी शुरू हो चुकी है। बीच बीच में इसे एक से दो बार ज़रूर चला दें ताकि चाशनी एक जगह ना जमे, चारों तरफ अच्छे से कोटिंग हो जाए। लो जी, हमारे चाशनी वाले गुने बनकर तैयार हो चुके हैं। कैसे लगे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। और देखो सभी गुने पे चाशनी की एकदम से अच्छे से कोटिंग आई है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और देखो कितने अच्छे से क्रिस्पी बने हैं। आप इसे काफ़ी लंबे टाइम तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए हम फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ अगली बार। तब तक के लिए आप सभी को मेरी तरफ से गणगौर की ढेर सारी शुभकामनाएं।